इस देश की जो सेवंथ कमीशन की जो रिपोर्ट आई, पे कमीशन की रिपोर्ट, उसमें जब हमने देखना शुरू किया तो सिपाही से लेकर हवलदार तक, यानी सिपाही, नायक और हवलदार, इनको जो पेमेंट होता है वो पाँच हजार दो सौ रुपए से बीस हजार दो सौ तक, ये मैक्सिमम और मिनिमम है। मौजूदा वक्त में जो सीमा पर मौजूद हैं उसमें कमोवेश हर कोई, ये जो तीन पद है, सिपाही, नायक, हवलदार, और अगर आप नेवी में चले जाइएगा तो वहां अप्रेंटिस या आर्टिफिशियल फाइव और सिक्स, इनको लगभग दस हजार के लगभग महीने का मिलता है, जो एवरेज निकल कर आता है जिस उम्र में ये साथ हैं, क्योंकि उसके बाद फिर प्रमोट भी होते चले जाते हैं। जब आप नायब सूबेदार होते हैं तो नौ हजार तीन सौ से चौंतीस हजार आठ सौ के बीच मिलता है, आठ चौंतीस हजार आठ सौ तक। नायब सूबेदार, सूबेदार और जो सूबेदार मेजर है, ये तीन पद नौ हजार तीन सौ से चौंतीस हजार आठ सौ के पे स्केल में पाते हैं। बहुत बार आवाज सिपाहियों की आपने सुनी होगी, नायक की सुनी होगी, सूबेदार हवलदार की सुनी होगी, उन आर्थिक परिस्थितियों को लेकर जहां पर वो चाहते हैं उनका वेतन बढ़ जाए। सवाल ये नहीं है कि इस देश के भीतर में उनका वेतन बढ़े या ना बढ़े, इसके लिए डिफेंस सर्विसेज है। सवाल यह है कि हमारे यहां की आर्थिक परिस्थितियां जो है, क्या वाकई इस बात की इजाजत इस देश के भीतर में नहीं दे पा रही है कि हम अपने तौर पर इस देश में उत्पादन कर अपने ही कंज्यूमर को उसको बेच सकें? कंज्यूमर यानी उपभोक्ता की जेब खाली है। उत्पादन की परिस्थितियां इस देश में बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियों से के चिमनियों से निकलने वाला धुआं इस दौर में बंद हो चला है। इसलिए जब हम फेरिस्त देखना शुरू करते हैं कि वह कौन से क्षेत्र हैं जहां पर इस दौर में प्रधानमंत्री को काम करना चाहिए था, तुरंत आपके जहन में आएगा उत्पादन को बढ़ाना चाहिए था, वो नेगेटिव में क्यों है, रोजगार बढ़ना चाहिए था। उसकी स्थिति बिहार में जानिए, जो सरकार का डाटा है, एक हजार में से सिर्फ सोलह लोग डिग्रीदारी नौकरी कर पा रहे हैं और देश के भीतर की परिस्थितियां कहीं ज्यादा विकट होती चली जा रही है। खेती, किसानों का जिक्र तुरंत होगा। किसान बीते एक साल से 26 नवंबर से उसने आंदोलन शुरू किया था, इस दौर में आकर वो खड़ा है, लेकिन प्रधानमंत्री और कृषि मंत्रालय की जो नजर है वो किसानों के पास नजर क्यों नहीं है? क्योंकि एक तरफ रिफॉर्म और चकाचौंध की परिस्थितियों को लगातार परोसा जाता है, दूसरी तरफ जो किसान है वो कह रहे हैं और अपनी पीढ़ियों को चेता रहे हैं कि आने वाले वक्त में उन्हें किस स्थिति का सामना करना पड़ेगा, यह अभी से समझ लीजिए। बड़ा छोटा सा नियम है, जब आप किसी पद को पाते हैं तो उसके बाद आपको वेतन मिलता है, लेकिन भारत के भीतर में जब करप्शन इस देश के सिस्टम का हिस्सा हो गया तो पद मिलने के साथ ब्लैक मनी और कमाई पर लोग ध्यान देने लगे। करप्शन एक ऐसी परिस्थिति में आकर चला गया जहां पर आप जिसकी मदद लेंगे उसको आपको कुछ लाभ देना ही पड़ता है। चुनाव में जब आप किसी से पैसा लेते हैं और कहते हैं चुनाव जीत जाएंगे तो लौटा देंगे, तो कहां से लौटा देंगे? जाहिर है पद संभालने के बाद आपकी कोई कमाई होगी, क्योंकि सेवक और प्रधान सेवक की कमाई जो हमारे राष्ट्रीय तौर पर होती है वह निर्धारित है। उस निर्धारित में वह उतना पैसा चुका ही नहीं सकता है जितना पैसा वो खर्च कर देता है चुनाव को लड़ने और जीतने के लिए। तो ऐसे में क्यों नहीं हम 2013 और 14 याद करें, जब अडानी के चार्टेड पे प्रधानमंत्री चुनाव प्रचार करते थे, उस समय वो मुख्यमंत्री थे, कुछ तो देना पड़ेगा। तो आज की तारीख में अडानी के पास हर वो प्रोडक्ट है, हर वो इंडस्ट्री है, हर वो सेक्टर है जो सेक्टर आप सोच नहीं सकते हैं। इस देश का बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर और न्यूनतम जरूरतों को भी अडानी की कंपनी बनाती है। लेकिन एक प्रतिस्पर्धा होनी चाहिए देश में, वह प्रतिस्पर्धा भी पीएमओ के रास्ते से निकलती है। तो क्या ऐसे वक्त में प्रधानमंत्री भगवान को याद कर लेते हैं? क्योंकि 2019 के चुनाव के वक्त तो आपको याद होगा जब प्रधानमंत्री केदारनाथ पहुंचे थे और 17 घंटे तक वह केदारनाथ में वहां पर धूमी रमाए हुए थे और उसके बाद उस जगह की एक महत्ता बढ़ गई क्योंकि प्रधानमंत्री वहां पर पहुंचे थे। यह 17 दिनों तक गुफा में उन्होंने साधना की थी 18 मई 2019। लेकिन यह पहली बार नहीं था, हमें लगता है कि हम लोगों ने जाना पहली बार। इससे पहले 1980 के दशक में जब आप चले जाएंगे, जिस समय प्रधानमंत्री सिर्फ आरएसएस से जुड़े हुए थे, उस वक्त वह केदारपुरी में मंदाकिनी नदी जो है उसके बाईं तरफ एक मंदिर है, गरुड़, गरुड़ चाही मंदिर जो है, गरुड़ चंडी मंदिर जो है, वहां पर वो कहते हैं कि लगभग डेढ़ महीने तक बैठे थे। हम आप नहीं जानते हैं। यानी जिस दौर में जिन प्रक्रियाओं को कोई भी जी रहा हो इस समाज और देश के लिए, उस परिस्थिति में उसको रहना चाहिए। साधु संत से हम आग्रह तो नहीं कर सकते हैं कि आप यहां आके सेवा शुरू कर दीजिए और यहां पर कोई काम शुरू करने लगे। वह अपनी धुनी वहां पर रमाए हुए हैं और जो यहां पर ब्यूरोक्रेट्स हैं, पॉलिटिशियंस हैं, प्रोफेशनल्स हैं, वो अपना काम कर रहे हैं। लेकिन 3 मई 2017 को यूपी इलेक्शन के तुरंत बाद प्रधानमंत्री मोदी उस सत्ता में आने के बाद पहली बार केदारनाथ पहुंचे। फिर 20 अक्टूबर 2017 को दोबारा पहुंचे और तकरीबन 700 करोड़ की बड़ी योजनाओं का शिलान्यास उन्होंने किया। 7 नवंबर 2018 को दोबारा पहुंचे कि जो हमने शिलान्यास किया है उसका पुनर्निर्माण कैसे हो रहा है यह भी देख लें। फिर 18 मई को जो उन्होंने जिस गुफा में साधना की थी 17 घंटे वहां पहुंचे और अब पांचवी बार आज पहुंच, कल पहुंचेंगे 5 नवंबर को। यात्राओं के सिलसिले से मेरे ख्याल से किसी को कुछ लेना देना होना नहीं चाहिए, लेकिन सवाल यह है इस देश की मौजूदा हालत क्या है और इस देश की मौजूदा हालत में वो कौन-कौन से पद हैं जिन पदों पर बैठे हुए लोगों को इस देश में उन चीजों को इंप्लीमेंट करना है जिससे इस देश के लोगों को एक राहत महसूस हो और इस बात को वो महसूस कर सकें कि हाँ, उन्होंने जिस सरकार को चुना है वह सरकार एक जिम्मेदारी के साथ और नैतिक बल के साथ उनके साथ और उनकी जिम्मेदारियों को अपने कंधे पर उठाकर इस देश को अनुकूल स्थिति में लाने की कोशिश कर रही है। क्या ऐसा होता है या क्या ऐसा हो रहा है?
यह सवाल इसलिए बड़ा मौजू है क्योंकि याद कीजिए प्रधानमंत्री के पहले कार्यकाल के दौर में हम और आप सिर्फ़ इतना भर जानते थे कि हर बारहवें या तेरहवें दिन प्रधानमंत्री विदेश यात्रा पर रहते थे और उस विदेश यात्रा की तस्वीरें भारत के भीतर में प्रधानमंत्री की चकाचौंध के साथ जुड़ जाती थी।